हे गाइस व्हाट्सअप, क्या हाल चाल। आशा करता हूँ सब लोग खुश होंगे, अच्छे होंगे, सबकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज ये साइंस का दूसरा लेक्चर है, यानी दूसरी क्लास है। इसमें मैं भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन के जितने भी question RRB JE, RRB ALP technician, RRB NTPC एवं आरआरबी ग्रुप डी में आए थे, वो सारे क्वेश्चन करवा दूँगा और ये क्वेश्चन आपको आरआरसी ग्रुप डी में देखने को मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? भौतिक परिवर्तन नहीं है यानी कि वो केमिकल चेंज उसमें हुआ है, ठीक है। तो ठोस का द्रव में पिघलना ये एक भौतिक परिवर्तन है, यानी कि इसमें कोई नई चीज़ नहीं बनेगी, उसका भौतिक रूप बदला है। गैसों का द्रव में द्रवीकरण, यानी गैस मिलकर द्रव बनाती है, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। पदार्थों का किण्वन, पदार्थों का किण्वन, किण्वन का शब्द का मतलब होता है सड़ना, यानी जैसे आप गेहूँ चावल का किण्वन करके उसकी, उसका अल्कोहल बनाया जाता है, तो ये एक भौतिक परिवर्तन नहीं है, ये एक रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? अब यहाँ पे पूछ लिया भौतिक परिवर्तन है, तो अंगूर का किण्वन यानी अंगूर से जो शराब बनाई जाती है वो तो एक रासायनिक हो गई। फलों का पकना ये भी रासायनिक हो गया। बर्फ का पिघलना, देखो बर्फ पिघलने के बाद फिर से हम उसका बर्फ बना सकते हैं, तो इसलिए ऑप्शन सी जो है वो है भौतिक परिवर्तन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रासायनिक परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन यानी कि केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन जब भी होगी तो कोई एक नई चीज बनेगी, ठीक है। तो दूध का दही में बदलना और दही से दूध वापस नहीं बन सकता, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर वन यानी ए ठीक है, ठीक है। आपको सिंपल सा याद रखना है, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन में दो चीज याद रखनी है। पहली चीज, भौतिक परिवर्तन जब भी होगा तो कोई नई चीज नहीं बनेगी, हम वापस उसी चीज में आ सकते हैं। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में एक नई चीज बनती है और जो नई चीज बनती है उससे हम वापस उस चीज में नहीं आ सकते, ठीक है। जैसे कि इसमें दूध से दही बन सकता है लेकिन दही से दूध नहीं बन सकता, तो ये क्या है? Chemical reaction. नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? नहीं है, ये जरूर पढ़ना है आपको प्रश्न में, ठीक है। रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, इसका मतलब वो भौतिक परिवर्तन है। शरीर में भोजन का पचना, देखो शरीर में जब हम भोजन डालते हैं और फिर वो जब हमारा वेस्ट निकलता है तो उससे दोबारा भोजन नहीं बन सकता, ठीक है। दूध का दही बनना, दही से दूध दोबारा नहीं बन सकता। हाँ, जल का जल वाष्प में परिवर्तन होना ये भौतिक परिवर्तन है, ठीक है, रासायनिक परिवर्तन नहीं है, क्योंकि जल वाष्प भी फिर से जल बन सकता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन यानी कि वापस वो चीज मिल सकती है। क्या मिल सकती है? बर्फ का पानी में परिवर्तन और पानी का बर्फ में परिवर्तन, यानी ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अवलोकन हमें यह निर्धारित करने में मदद करता है कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं हुई है? ठीक है, देखिए जब भी केमिकल रिएक्शन होगा तो उसकी अवस्था बदल जाएगी, उसका रंग बदलेगा, उसमें टेम्परेचर निकलेगा या उसका टेम्परेचर गिरेगा। ठीक है, तो यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शन सही है, अवस्था भी बदलेगी, गैस भी निकलेगी, रंग भी बदलेगा, तो ऑप्शन डी इसका ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस प्रक्रिया का क्या नाम है? उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ही ठोस वस्तु में बदल जाती है, यानी कि जो गैस है वो सीधा ही ठोस बन जाती है। इसमें sublimation, deposition, condensation and evaporation, ये चार ऑप्शन दिए हैं। इसका सबसे सटीक आंसर है डिपोजिशन। इसको याद भी, इसको जब आप पढ़ोगे भी तो ये, ये जो शब्द है ना डिपोजिशन, ये दिमाग में बैठ जाएगा। डिपोजिशन मतलब एक पोजीशन ले लेना, यानी कि जो गैस है वो सीधा ही आपका ठोस में आ जाना। ठीक है, गैस जो सीधे ठोस में बदलती है उसको डिपोजिशन बोलते हैं। सिंपल से याद रख लो आप, ऑप्शन बी। डैश एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है, तो क्या नहीं है? एक आइस क्यूब का पिघलना, ऑप्शन बी, क्योंकि वो आइस क्यूब पिघल के फिर से आइस क्यूब बन सकती है। ठीक है, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। देखो ऊर्ध्वापातन, ऊर्ध्वापातन गैस से सीधे आ, मतलब ठोस से सीधे या लिक्विड जो होता है वो सीधा गैस बन जाता है, उसको ऊर्ध्वापातन कहेंगे। ठीक है, क्रिस्टलीकरण, जैसे कि आपने नमक चीनी का घोल बनाया और चीनी के घोल को फिर से आपने गर्म करना शुरू कर दिया तो उसमें क्रिस्टल बनना शुरू हो जाएंगे, चीनी वापस मिल जाएगी। ठीक है, आसवन, आसवन ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। लेकिन निष्क्रियकरण, निष्क्रियकरण आप समझते हैं? निष्क्रियकरण में क्या होता है कि आप HCl और NaOH यानी कि एक अम्ल और एक क्षार को जब आप मिलाओगे तो आपका एक लवण और एक जल बन जाएगा। समझे? नहीं समझे? निष्क्रियकरण का मतलब ही होता है कि एक अम्ल और एक क्षार को आप मिलाएंगे तो आपको NaCl और H2O मिलेगा। निष्क्रियकरण को दूसरे शब्द, दूसरा शब्द में उदासीनीकरण भी कहते हैं, यानी कि उदासीनीकरण। समझे? इसका एक आप याद कर लीजिए, H, HCl ये, ये एक अम्ल है, ठीक है, HCl, और इसमें जब हम जोड़ देंगे NaOH, ये एक क्षार है, NaOH एक क्षार है, तो हमें क्या मिलेगा? नमक मिलेगा, यानी कि NaCl सोडियम क्लोराइड मिलेगा और प्लस में जल मिलेगा, जल यानी कि H2O। तो ये निष्क्रियकरण है, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है, ये एक रासायनिक परिवर्तन है निष्क्रियकरण। अगला क्वेश्चन, लोहे में जंग लगना क्या है? लोहे में जंग लगना क्या है? एक रासायनिक परिवर्तन है। देखिए मैंने यहाँ पे ये नोट भी कर रखा है कि ये देखिए कितने एग्जाम में पूछा है, समझे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, रासायनिक परिवर्तन है लोहे में जंग लगना।
इनमें से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन है। तो देखिए लोहे का चुंबकीयकरण, लोहे का चुंबकीयकरण, आप लोहे में चुंबक चिपका देंगे और फिर उस लोहे से फिर किसी लोहे को चिपकाएंगे तो चिपकेगा, लेकिन जब आप लोहे को हटा, उस चुंबक को हटा देंगे लोहे से, तो लोहा जो दूसरे लोहे से चिपका है उसका चुंबक तो खत्म हो जाएगा। तो ये मतलब एक भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। एक प्लेटिनम के तार को का गर्म होना, गर्म होना भौतिक परिवर्तन है, लेकिन जलाना रासायनिक परिवर्तन है। CO2 से सूखी बर्फ बनाना, सूखी बर्फ से फिर से हम CO2 बना सकते हैं, तो ये भी भौतिक परिवर्तन है। लेकिन मक्खन का खट्टा होना, ऑप्शन ए, मक्खन का खट्टा होना, मक्खन खट्टा हो जाएगा तो दोबारा से मक्खन को नॉर्मल नहीं कर सकते हम, ठीक है, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। अगला क्वेश्चन, इनमें कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? ईंधन का दहन, ईंधन दहन जलने के बाद दोबारा से ईंधन नहीं मिल सकता। अम्लीकृत जल का विद्युत अपघटन, ठीक है, इसको अभी हम छोड़ते हैं। तीसरा ऑप्शन पढ़ते हैं, ऑक्सीकरण, लोहे में जंग लगना, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। और चौथा, प्लेटिनम तार का जलना, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। इसने पूछा क्या है, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? तो आपको पता है कि तीनों रासायनिक परिवर्तन आपको मिल गए, ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। तो बचा क्या? ऑप्शन बी। आप इसको ऐसे भी निकाल सकते थे, अम्लीकृत जल का विद्युत अपघटन, ठीक है, क्योंकि आपने तीन ऑप्शन निकाल लिए। प्लेटिनम तार का जलना रासायनिक परिवर्तन है, गर्म होना भौतिक है जो हमने पीछे पढ़ा है, ठीक है। हम और ऑक्सीकरण यानी कि लोहे में जंग लगना, लोहे में जंग लग जाएगा तो दोबारा लोहा नहीं मिलेगा, तो ये भी रासायनिक है। उसके बाद लास्ट में ईंधन का दहन, ईंधन का दहन यानी पेट्रोल डीजल जल जाएगा तो दोबारा पेट्रोल डीजल नहीं मिलेगा, तो ये सब रासायनिक है। लेकिन ऑप्शन सी जो है, ऑप्शन बी जो है वो आपका भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन थे, ठीक है। और आप बताइए कैसा लगा क्लास, क्योंकि जो मैं करा रहा हूँ ये सारे के सारे आपको मैं प्रीवियस ईयर रेलवे से रिलेटेड जितने भी साइंस के क्वेश्चन है वो सारा करा दूंगा। और ये मेरा जो एम है वो ये है कि railway group D के पेपर में आपके तीस में पच्चीस में से बाईस बीस क्वेश्चन बन जाएं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। एम करता हूं कि आप प्लीज़ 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 हंड्रेड लाइक ज़रूर देंगे ताकि मैं इस चीज़ को आगे बढ़ा पाऊँ। जय हिंद।